Hello everyone, this is Deepak Tiwari और इसमें हम यूज़ पढ़ने जा रहे हैं वो है फेल्ट लाइक टू का। फेल्ट लाइक टू का मतलब है यहाँ पे कि कोई काम हम ऐसा बोल रहे हैं जो पास्ट में हमने रिपीटेड किया है। इसमें जो सब्जेक्ट है हम ऑल लेंगे, यानी सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, सारे सब्जेक्ट इसमें आएंगे। But before I start the video I would like to ask you three question here. The first question is, मैं दौलत का भूखा नहीं हूँ। सेकेंड है मैं दुविधा में हूँ। और तीसरा है दादाजी कुछ ऊंचा सुनते हैं, लाइक this. तो तीन क्वेश्चन है, इस तीनों का आपको जवाब देना है कमेंट सेक्शन में, और मैं इसका सही जवाब दूंगा आपको वीडियो के अंत में। सो, हम यहाँ पे एक यूज़ पढ़ रहे हैं, इसमें हम सब्जेक्ट ऑल यूज़ करेंगे, फिर फेल्ट लाइक टू होगा और फिर हम Action लगाएंगे। Action यानी कि वर्ब क्रिया। जैसे कि मुझे खाने का मन करता था, मुझे देर तक सोने का मन करता था, मुझे वहाँ रहने का जी करता था, इस तरह से मन करता था या जी करता था, बात एक ही है, राइट। तो यहाँ पे इसे एक सेंटेंस है कि उसे इधर उधर घूमने का मन करता था, मतलब मन बार बार करता था, रिपीटेशन है यहाँ पे। तो मैं बोलूँगा कि he felt like to visit here and there, right. और दूसरा है कि उसे कहाँ रहने का मन करता था, तो बोलेंगे where did he feel like to stay. और अगला है उसे क्या खाने का मन करता था, तो उसे बोलेंगे what did he feel like to eat. यहाँ पे आपको गलत दिखाई नहीं दिया, कोई बात नहीं, अभी हम नंबर वन से देखेंगे, मतलब कि सेंटेंस बाय सेंटेंस देखेंगे अच्छे से, तो अभी समझ में आपको आ जाएगा। सो सब्जेक्ट तो आपने समझ ही लिया कि सब्जेक्ट जितने भी हैं और सब्जेक्ट इसमें आएंगे तो सब्जेक्ट में कोई दिक्कत नहीं होगा। अब हम एक नंबर से शुरू करते हैं। पहला टाइप का सेंटेंस है कि I felt like to sleep again and again, मुझे बार बार सोने का मन करता था। क्या है ये? I felt like to sleep again and again, मुझे बार बार सोने का मन करता था। दूसरा है कि she felt like to eat momos, उसे मोमोज खाने का मन करता था, लाइक this. और अगला है Abhinav felt like to play with him, Abhinav को उसके साथ खेलने का मन करता था। और अगला है Kaif felt like to talk to Mayank, Kaif को मयंक से बात करने का मन करता था। और इसके बाद है कि I felt like to come on foot, मुझे पैदल आने का मन करता था, लाइक this. तो ये हाँ वाले सेंटेंसेस हो गए। अगला है नहीं वाले सेंटेंसेस, जिसको नेगेटिव सेंटेंसेस बोलते हैं। अब इसमें ना हमने ऑलरेडी डिडंट लगा दिया है, तो इसमें हम क्या करना पड़ेगा, फील लगाना पड़ेगा आगे। तो सेंटेंस है पहला एक नंबर कि he didn't feel like to study, उसे पढ़ने का मन नहीं करता था। दो नंबर है कि we didn't feel like to stay there, हमें वहाँ रहने का मन नहीं करता था। नेक्स्ट है कि I didn't feel like to speak openly, मुझे खोल के बोलने का मन नहीं करता था। और इसके बाद है Khushnuma didn't feel like to call him, Khushnuma का उसे कॉल करने का मन नहीं करता था। एंड नेक्स्ट वन है कि I didn't feel like to talk to them, मुझे उन लोगों से बात करने का मन नहीं करता था, लाइक this. तो इस तरह से सेंटेंसेस हो गए नेगेटिव सेंटेंसेस। अगला है इंट्रागेटिव सेंटेंस, क्या वाले सेंटेंसेस। जैसे पहला सेंटेंस है did you feel like to study with Vinita, क्या आपको विनीता के साथ पढ़ाई करने का मन करता था। नेक्स्ट है did you feel like to mop ever, क्या आपको कभी पोछा लगाने का मन करता था। और अगला है कि did Priyanshu feel like to sit with Om, क्या प्रियांशु को ओम के साथ बैठने का मन करता था।
और इसके बाद है फोर्थ नंबर में कि did he feel like to be a policeman, क्या उसे पुलिसमैन बनने का मन करता था। और फिफ्थ नंबर है कि did Suraj feel like to eat with Harshit, क्या सूरज को हर्षित के साथ खाने का मन करता था। नेक्स्ट हम देखते हैं नेगेटिव विथ इंट्रागेटिव, मतलब नहीं के साथ क्या वाला सेंटेंस है इसमें। जैसे पहला है कि didn't you feel like to meet your mom, क्या आपको अपनी मम्मी से मिलने का मन नहीं करता था। इसके बाद है didn't you feel like to get up, क्या आपको उठने का मन नहीं करता था। और अगला है कि didn't I feel like to meet you, क्या मुझे आपसे मिलने का मन नहीं करता था। लाइक दिस, मतलब हम इसमें ये बोलना चाहते हैं कि मुझे मन करता था, सामने वाले को हम क्वेश्चन करें क्या मुझे मन नहीं करता था क्या, इस तरह से बोलते हैं ना, इस तरह से। अगला है कि didn't Pinky feel like to invite Nisha, क्या पिंकी को निशा को इनवाइट करने का मन नहीं करता था। और इसके बाद है पांचवा नंबर कि didn't they feel like to ask you, क्या उन लोगों से, उन लोगों को आपसे पूछने का मन नहीं करता था। लाइक दिस. फिर हम देखते हैं फिफ्थ नंबर। अगला है पांचवा नंबर सेंटेंस है कि how much water did you feel like to drink, आपको कितना पानी पीने का मन करता था। अगला है कि what else did Varsha feel like to eat, Varsha को क्या क्या खाने का मन करता था। अगला है where does Pooja feel like to meet, Pooja को कहाँ मिलने का मन करता था। जनरली जैसे बातचीत में फीलिंग होती है ना, उस तरह से हम बोल सकते हैं। अगला है कि why did she feel like to do so, उसे ऐसा करने का मन क्यों करता था, लाइक दिस. और पांचवा नंबर है कि for whom did he feel like to work as much, उसे किसके लिए इतना काम करने का मन करता था, लाइक दिस. तो ये हो गया फिफ्थ टाइप। अब लास्ट टाइप है सिक्स नंबर, वो सेंटेंस देखते हैं। सेंटेंस है कि why didn't he feel like to help you, उसे आपकी हेल्प करने का मन क्यों नहीं करता था। दो नंबर में है कि why didn't Yashasvi feel like to worship, Yashasvi को पूजा करने का मन क्यों नहीं करता था। इसके बाद है कि why didn't Modi ji feel like to meet his wife, Modi ji को अपनी वाइफ से मिलने का मन क्यों नहीं करता था। चौथा नंबर है कि since when didn't Umesh feel like to come early, Umesh को कब से जल्दी आने का मन नहीं करता था। और ये लास्ट वाला है कि why didn't you feel like to bring notebook, आपको नोटबुक लाने का मन क्यों नहीं करता था, लाइक दिस. तो ये हमने छः टाइप यहाँ पे देख लिए सेंटेंसेस के। सो, ये सारे भी हमने, ये भी हमने देख ही लिया था थंबनेल का जो भी यहाँ पे सेंटेंसेस है। और मैंने आपसे थ्री क्वेश्चंस पूछे थे, वो थ्री क्वेश्चंस ये थे कि मैं दौलत का भूखा नहीं हूँ, मैं दुविधा में हूँ, राइट, मैं दुविधा में हूँ, यहाँ पे मैं नहीं मैं है। और अगला है दादाजी कुछ ऊँचा सुनते हैं। ये तीन सेंटेंसेस हैं, अब तीनों के आंसर देखते हैं। So here are the answers. पहला है कि मैं दौलत का भूखा नहीं हूँ, तो क्या बोलेंगे, I am not after money. इसका हिंदी ये भी हो सकता है कि मैं पैसे के पीछे नहीं पड़ा हूँ, बात एक ही है। अगला है मैं दुविधा में हूँ, यहाँ पे मैं नहीं मैं हूँ, तो क्या बोलेंगे, I am in dilemma, I am in dilemma, मैं दुविधा में हूँ। और अगला है दादाजी कुछ ऊँचा सुनते हैं, तो बोलेंगे grandfather is hard of hearing. क्या बोलेंगे, grandfather is hard of hearing, यानी कि हार्ड का मतलब होता है मुश्किल से सुनते हैं, मतलब कि दादाजी कुछ ऊँचा सुनते हैं, लाइक दिस. तो यहाँ मैं वीडियो खत्म करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till there bye and take care.